गुड इवनिंग। हाँ जी, हम लोग बात कर रहे थे वर्क पावर एनर्जी का एक पोर्शन या सेंटर ऑफ मास में भी कुछ लोग इसे कवर करते हैं, दैट इज कोलिजन। ओके, इसमें generally conservation of linear momentum एक तो ये आता है, और कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अगर इलास्टिक कोलिजन है, कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी कहें, ठीक है। इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। इनइलास्टिक और परफेक्टली इनइलास्टिक में लॉस इन काइनेटिक एनर्जी पे बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेंगे। थोड़ा हमने देखा था एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट, और आज उन पे बेस्ड जो JEE Mains 2020 में क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको करने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं कोलिजन, फाइन। और ये है हमारा पहला क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन कहता है particle A of mass m1 moving with velocity root three i cap plus j cap meter per second collides with another particle B of mass m2 which is at rest initially. Okay. Let v1 and v2 be the velocity of the particle A and B after collision respectively. और m1 और m2 के बीच में एक रिलेशन दे दिया है, m1 is equal to 2m2 and after collision v1 is equal to I cap plus root three j cap. तो 2D वेलोसिटी आपको दी हुई है, 1D नहीं दी हुई है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Then the angle between v1 and v2 is, तो यहाँ देख के क्लियरली लग रहा है कि भाई ये ऑब्लिक कोलिजन है। हाँ, बस सबसे पहले जो आपको ध्यान देना है वो कोलिजन है कौन सा, ठीक। तो ये आपने चेक कर लिया कि आपका कोलिजन कैसा है, हाँ ऑब्लिक हो गया। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच क्या रहेगी हमारी। तो सबसे पहले अगर डायग्राम बना लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। मान लीजिए मेरे पास ये एक m1 है और ये किसी डायरेक्शन में जा रहा है, let's say this is u1, fine. और एक पार्टिकल इसके पाथ में है m2 और ये रेस्ट पे है। ये आपको बिफोर कोलिजन सिचुएशन दी गई है। आफ्टर कोलिजन की अगर आप बात करें तो इन्होंने कहा है कि v1 v2 दोनों पार्टिकल जो हैं वो v1 v2 से जा रहे हैं। तो यहाँ पर आपका m1 आपको दे दिया, इसकी वेलोसिटी कुछ v1 है, और लेट से m2 इधर चला गया, इसकी वेलोसिटी v2 है। हमें नहीं पता ये किधर जाएगा, ठीक है, बट हमें यह पता है कि लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहता है। तो सिंपली m1 v1 ओ, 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 यू वन लिख लीजिए आप, हाँ, M one U one plus M two U two is equal to M one V one plus M two V two, ठीक है। अब आपको वी वन गिवन है, वी टू निकालनी है, निकाल सकते हैं भाई, रख के निकाल लीजिए जरा, देख लेते हैं। चलिए तो यहाँ पर मैं रख देता हूँ टू एम टू, ये दिया हुआ ना M one is equal to two M two, U one दिया हुआ है root three I cap plus J cap, और ये रेस्ट पे है तो ये जीरो हो गया, that is equal to two M two, V one आपको दिया हुआ है I cap plus root three J cap और plus M two V two, ये दिया हुआ बेटा। हाँ जल्दी से यहाँ से वी टू निकाल लीजिए, वी टू आ जाएगी ना सॉल्व करके। हाँ देखिए भाई ये M two, M two, M two cancel हो गया आपका। देखिए जरा वी टू क्या आ रही है, तो ये वी टू आपकी आ जाएगी टू रूट थ्री, ये इधर जाएगा माइनस वन, जरा चेक कीजिए ये आ रही है नहीं आ रही है, I cap minus J cap, भाई मेरी तो ये आ रही है, मेरी जो वी टू है वो ये आ रही है, और वी वन मुझे गिवन है, वी वन गिवन है बेटा, देखिए ऊपर ये वी वन रही, हाँ वी वन की वैल्यू आपको दी हुई है I cap plus root three J cap, clear है। अब आपसे पूछा क्या गया है, angle between V one and V two, तो हमें वेक्टर से याद है cos theta is equal to V one dot V two upon V one V two, है ना, बस ये करना था बेटा। तो अगर आप यहाँ पे देखें, आप इसका डॉट प्रोडक्ट लेंगे, यस बिल्कुल बिल्कुल कोशिश कीजिए, मैं यहाँ पे अगर इसका डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो आई कैप आई कैप आपका वाला आएगा, एक ही आएगा, तो ये आपका जाएगा two root three minus one into one minus root three. Okay, एक तो ये टर्म दिख रहा है बेटा, और नीचे आपका आ जाएगा, इसको आप देखेंगे तो इसका मैग्नीट्यूड आ गया टू और इसका मैग्नीट्यूड आपका आ जाएगा two root three minus one root two. जरा चेक कीजिए, इसके हिसाब से ये कैंसिल हो जाएगा बेटा, टू से ये कैंसिल हो जाएगा और ये आपका आ गया one minus root three upon two root two. Cos theta की वैल्यू ये आ रही है।
और ये वैल्यू अगर आप देखें तो ये वैल्यू बेटा नेगेटिव है, यानी मेरा थीटा जो है वो ऑब्ट्यूज हो चुका है। हाँ, थीटा ऑब्ट्यूज। ऑप्शन क्या है देखिए भाई, ये डी वाला आंसर होना चाहिए, क्योंकि 15 डिग्री 60 डिग्री ये तो हो नहीं सकता, और cos minus theta fourth quadrant पे कॉस पॉजिटिव होता है, तो डी आंसर हो गया, बिल्कुल सही आपने निकाला बेटा, ठीक है। हाँ, तो देखिए क्या हुआ, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम और एक वेक्टर का कॉन्सेप्ट लगा, दो छोटे छोटे लेकिन दो कॉन्सेप्ट लग गए। हाँ, अलग अलग पूछा जाए तो एक एक मार्क्स का क्वेश्चन और मिलके हो गया चार नंबर का, तो एक और एक मिलके चार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर रहे हैं बेटा। ये देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका। A particle of mass m with an initial velocity ui cap collides perfectly elastically, okay, with a mass of 3m at rest. It moves with velocity v j cap after collision, then find the value of v. Okay, तो जरा इस डायग्राम को इमेजिन करने की कोशिश करें भाई। हमारे पास एक पार्टिकल m कहा और ये इस डायरेक्शन में u स्पीड से जा रहा था। आप u i कैप लिख सकते हैं, बट ये मैं ऐसे दिखा देता हूं आपको, i कैप और j कैप, ठीक है। चलिए, अब ये कोलाइड किया एक दूसरे मास के साथ, ये मास था रेस्ट पे, फाइन। अच्छा जी, ये तो बिफोर कोलिजन हो गया। आफ्टर कोलिजन आपको क्या दिया हुआ है? अच्छा नहीं, सॉरी सॉरी, ये थ्री एम है, हाँ, एम नहीं है, थ्री एम है। अब कहता है कि भाई ये जो एम वाला पार्टिकल था ये मूव कर गया इस डायरेक्शन में विद वेलोसिटी v, और थ्री एम के बारे में हमें नहीं पता थ्री एम कहां गया, तो थ्री एम किसी डायरेक्शन में हम ले लेते हैं, लेट से हमारे पास वेलोसिटी आ गई v two. Is it clear? हाँ, वो जो मैं आपसे बार बार करता हूं ना, डायरेक्शन का ध्यान रखिए। तो जब कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाएंगे इसमें तो क्या होगा, कोलिजन है तो एक इक्वेशन तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम की बनेगी बनेगी, ठीक है जी। तो यहां पे देखिए क्या आ जाएगा आपका, M U I cap plus zero, ये तो इनिशियल मोमेंटम हो गया, हाँ, और ये आ जाएगा बेटा M V J cap plus three M V two. Check कर लो ये आ रहा है नहीं आ रहा है। यहां से अब आप देख रहे हैं एम तो आपका कैंसिल हो गया है, सीधे सीधे आपके we to की वैल्यू आ गई है। हाँ, we to की वैल्यू क्या है बेटा, U I cap minus V J cap by three. क्या ये आ रही है सबकी? ये वेलोसिटी आ रही है? बहुत बढ़िया। अब एक चीज आपको बता दूँ कि यहाँ पर इन्होंने एक कहानी ये दी हुई है, देखिए कुछ ना कुछ तो इंडिकेशन दिया होगा ना। हाँ, तो ये कहा है परफेक्टली इलास्टिक। परफेक्टली इलास्टिक का मतलब हो गया kinetic energy initial is equal to kinetic energy final. ठीक है, ओके। तो अब देखें जरा, हाफ एम यू स्क्वायर, ये हमारी काइनेटिक एनर्जी इनिशियल हो गई। आप चाहो तो प्लस जीरो लिख दो, ये लो, दूसरा वाला पार्टिकल तो रेस्ट पे था, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो गया बेटा, हाफ एम वी स्क्वायर, एक तो ये आएगा। देखिए आई कैप जे कैप से फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज जब आप मैग्नीट्यूड ले रहे हैं उसको स्क्वायर किया जाएगा ना, वैसे भी वो वी डॉट वी हो जाएगा। Okay, plus half into three M, और इसका आपको मैग्नीट्यूड निकालना पड़ेगा। तो जब आप we to निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा? हाँ जी, ये कितना आ जाएगा? ये आपका आ जाएगा U square plus V square, कुछ ऐसा आ रहा है देखिए, बाय नाइन का under root, under root A square plus B square था ना, तो ये मेरे पास वी स्क्वायर आ जाएगा। तो इसको मैं यहाँ रख देता हूँ, U square plus V square by nine, ये मेरे पास एक इक्वेशन बन गई। और यहाँ पे अगर आप देखें तो एम मेरे कैंसिल हो गए, ये टू भी कैंसिल हो गया भाई। देखें कुछ बन रहा है क्या, U square is equal to V square plus, अच्छा ये भी कैंसिल हो जाएगा थ्री टाइम्स, यहाँ पे मेरा आ जाएगा U square plus V square by three. Check कर लो, इसको अगर मैं इधर ले जाऊँ तो ये मेरा बनेगा three U square is equal to three V square plus U square plus V square. हाँ, मैंने एलसीएम लेके उसे सॉल्व कर दिया। तो यहाँ पे आप देखिए ये आपका बन गया four V square is equal to two U square, तो v is equal to U by root two, मेरा तो ये आया है। कोई ऐसा ऑप्शन? हाँ जी, पहला ही ऑप्शन ऐसा दिया हुआ देखें, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपका है। तो सीधे सीधे आपको जो चीजें गिवन हैं, एक तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, एक काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहती है, दोनों को लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ओके, हाँ, आ, कई बार ये चीज आती है कि सर आपने कहा था ई वाला कॉन्सेप्ट, बेटा ध्यान रखिएगा यहाँ पर हमें लाइन ऑफ इंपैक्ट के बारे में कुछ नहीं पता है। वन डी motion में तो सीधे ई वाली लग जाएगी, बट जब भी आपका ऑब्लिक कोलिजन होगा तो आपको वो लाइन ऑफ इंपैक्ट चाहिए, वो आपको नहीं मिली, वो ढूँढने में मुश्किल हो जाएगी, इसलिए मैंने सीधे काइनेटिक एनर्जी इक्वेट करा दी और सीधे सीधे आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको कॉमन सेंस यूज करना पड़ेगा कि कहाँ पर आपका ई वाला इक्वेशन लगा दें, कहाँ पर हम एनर्जी को कंजर्व कर दें। एक क्वेश्चन और देखते हैं, ये भी JEE Mains 2020 है। Two particles of equal mass m have respective initial velocity ui cap and ui cap plus j cap by 2. They collide completely inelastically. Okay. The energy lost in the process is, okay, energy loss निकालना है। ठीक है जी, बहुत आसान है। चलिए पहले बना लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। आ, एक m यहाँ पे दिया हुआ है, ये आपको वेलोसिटी दी हुई है यू आई कैप, और एक आपके पास m दिया हुआ है, और यहाँ पर आपकी वेलोसिटी कुछ ऐसे है u i cap plus j cap by two. ये बिफोर कोलिजन आपको गिवन है, और बाद में उसने कहा कि भाई ये कंबाइन हो गए तो ये आपका मास टू एम बन गया, और लेट से ये किसी डायरेक्शन में वेलोसिटी v से जा रहा था, इसको हमने v final कह दिया। ठीक है, तो अब आपको बस ये v final निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? M u i cap plus m u i cap plus m u j cap by two. ये इनिशियल मोमेंटम हो गया। फाइनल की अगर आप बात करेंगे तो ये आपका जाएगा टू एम वेक्टर वी, और आपका ये एम कैंसिल हो जाएगा बिल्कुल। और अब अगर आप देखें तो यहाँ से आप अपनी वेलोसिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं, फाइनल वेलोसिटी जिसे हमने कहा है, कितनी आ गई बेटा? ये आपकी आ जाएगी three by four u i cap plus u by four j cap. एक बार चेक कर लीजिए, हाँ मेरे हिसाब से तो ये आ रही है बेटा, ठीक। ये हमारी फाइनल वेलोसिटी। अब बस आपको काइनेटिक एनर्जी इनिशियल निकालनी है, तो भाई इसकी काइनेटिक एनर्जी आएगी हाफ एम यू स्क्वायर, इस वाले की आएगी half m u by two root two, ये इसकी स्पीड हो गई और इसको आप स्क्वायर कर देंगे। चेक कर लीजिए एक बार। ओके, तो ये आपका half m u square plus half m u square by two, तो ये three by four m u square, check करो, three by four m u square मेरे हिसाब से तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल ये है, और काइनेटिक एनर्जी फाइनल जो है वो बहुत ध्यान से, इसमें क्या गलती होती है बता रहा हूं, हाफ मास जो है वो चेंज हो चुका है, टू एम आ गया, ठीक है, और वेलोसिटी आपने ये निकाली थी, बिल्कुल इसको आप स्क्वायर करके लिख दीजिए, तो ये आपका हो गया nine by sixteen u square plus u square by sixteen, ऐसा आएगा। तो अगर मैं इसको देखूं तो टू से टू मेरा कैंसिल हो गया, ये मेरा आ गया ten m u square by sixteen, ये मेरी काइनेटिक एनर्जी फाइनल आ गई, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन में देख लेते हैं एनर्जी लॉस्ट। तो हमने आपको बताया था लॉस इन एनर्जी क्या है। लॉस इन एनर्जी आप सबको पता है क्या होता है, kinetic energy final minus kinetic energy initial, इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये हमारा आ गया three by four minus ten by sixteen, आप चाहें तो फाइव बाई एट लिख लीजिए उसको, एम यू स्क्वायर ये आया। तो इसको अगर हम देखें तो ये one by eight m u square आ गया बेटा, ठीक है। हाँ, आप एलसीएम लेके कर लीजिए, मैंने तो सीधे सीधे इसको सिक्सटीन किया, इसको ट्वेल्व किया, ये टू बाई सिक्सटीन या वन बाई एट आ गया, तो one by eight m u square ये ऑप्शन है कोई? बिल्कुल है, बी ऑप्शन हमारे पास जो है वो है one by eight m u square और ये ही हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a particle of mass m is moving along the axis with initial velocity ui cap. Okay, fine. It collides elastically with a particle of mass 10m at rest and then moves with half its initial kinetic energy. Okay. If sin theta 1 is equal to root n sin theta 2, then value of n is. अब ये देख के जरा खतरनाक सा लग रहा है, बट है सिंपल ही। ठीक, देखिए क्या किया हमने, हमने आपसे कहा कि भाई पहले डायग्राम बना लेते हैं। ये हमारे पास टेन एम था, ये रेस्ट पे था, ये बिफोर कोलिजन का हम डायग्राम बना रहे हैं, और ये हमारे पास इस डायरेक्शन में you speed से जा रहा। अब आपके पास दो पार्टिकल हैं, एक पार्टिकल इधर गया, लेट से ये स्पीड मेरी है v1, ये एंगल मैं आपको दिखा रहा हूँ थीटा वन, ये स्पीड है v2 और ये एंगल है थीटा टू, ऊपर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे टेन एम है और ये m है। Is it clear? अब बेटा अगर हम देखें तो y axis और x axis दो एक्सिस पे, y axis और x axis दो जगह आपको, हाँ आप आई कैप जे कैप के टर्म्स में भी कर सकते हैं या linear momentum x axis y axis पे कंजर्व करा दीजिए, ठीक। तो पहले मैं y axis पे कंजर्व करा रहा हूं, तो क्या हो जाएगा जरा देख लेते हैं। ये बेटा मेरे पास एक कंपोनेंट आएगा ये और एक कंपोनेंट आएगा ये, ठीक है। ये कितना है v1 sin theta one, ये है v2 sin theta two. और इनिशियली अगर आप देखें तो py initial अगर देखें तो वो जीरो था बेटा, ठीक है। तो यहाँ से मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ zero is equal to m v one sine theta one minus m v two sine theta two. ये समझ में आया बेटा? देखिए जब भी आप पॉजिटिव या नेगेटिव लेंगे तो अगर आप इसको पॉजिटिव कहेंगे तो डाउनवर्ड वाला आपका नेगेटिव हो जाएगा, ओके। तो यहाँ से आपको जो चीज निकालनी है ना, देखिए यहाँ पे कुछ कुछ आपका बनने लग गया, साइन थीटा वन आपका आ गया, साइन थीटा टू आपका आ गया, तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं एम कैंसिल हो जाएगा, ओके, एम कैंसिल हो जाएगा। अच्छा एक, एक मिनट, एक मिनट, ये ना टेन एम है बेटा, सॉरी ये टेन एम है, तो ये मेरे पास आ गया v one sine theta one is equal to ten v two sine theta two, और ऊपर आपके पास है यहाँ पर, ओके। तो यहाँ से एक इक्वेशन हमें मिल गई, root n is equal to ten v two by v one. कितनों को ये बात समझ में आई भाई? मैंने इसको यहाँ ले जाके इस फॉर्म की इक्वेशन बना दी है ना। चलिए अब भाई अगर मैं we to और we one निकाल लूँ तो काम बन जाएगा। ये, अ, थोड़ा सा ट्रिकी है लेकिन कर वो ही रहे हैं, लीनियर मोमेंटम ही कंजर्व करा रहे हैं। अच्छा अब जरा देखें, इन्होंने कहा है कि it collides elastically and moves with half its initial kinetic energy. ये कहानी सेकंड दी हुई है। तो अब जरा देखें भाई, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी इस पार्टिकल की क्या हो गई, half m v one square. ये समझ में आया? Half m v one square, ये हमारे पास काइनेटिक एनर्जी हमारी हो गई। That is equal to half of half m u square. एक ये कहानी आ गई।
अब इससे अगर आप देखें तो m से m कैंसिल हो गया, ये समझ में आ गया ना बेटा, ये हाफ हाफ कैंसिल हो गया, तो v1 is equal to u by root two, कुछ ऐसी आ गई इक्वेशन देखो। हाँ, तो v1 मैंने निकाल लिया, अब क्या बचा बेटा, v2 बचा है। अब थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाना था बेटा, आपसे कहा है इलास्टिक कोलिजन हुआ है, इसका मतलब कोई भी काइनेटिक एनर्जी में चेंज नहीं आया, तो kinetic energy initial is equal to kinetic energy final, ये आप अप्लाई कर दीजिए। पहले एनर्जी कितनी थी, हाफ एम यू स्क्वायर, बाद में दो पार्टिकल आपके पास हो गए, पहले पार्टिकल की एनर्जी है हाफ एम, हाँ यहाँ पे आपका आ जाएगा यू स्क्वायर बाय टू, ठीक है ना, वैसे भी वो हाफ कही थी उसने, plus half ten M V two square. एक ये इक्वेशन आपको ध्यान रखनी है। ये कहां से घंटी बजी दिमाग में भाई, इलास्टिक कोलिजन दिया तो कुछ ना कुछ तो देगा ही ना। तो अब अगर आप देखें एम से एम कैंसिल हो गया, ये हाफ भी कैंसिल हो गया भाई, तो क्या we to निकल आया, तो v two square is equal to, hmm, ये आपका आ जाएगा यू स्क्वायर बाय, देख लो ट्वेंटी आ रहा है क्या, यू स्क्वायर बाय ट्वेंटी लग रहा मुझे तो। तो यहाँ से अगर मैं we to देखूं तो u by root twenty, ये मेरा we to आ गया। अब मेरे पास we one भी है, मेरे पास we to भी है, मुझे निकालना क्या एन की वैल्यू, तो n is equal to hundred V two square by V one square लिख लो यार, ज्यादा बढ़िया रहेगा। तो हंड्रेड, हाँ जी, we to square आपका हो गया यू स्क्वायर बाई ट्वेंटी, और we one हमने कहीं निकाला था, we one कहाँ गया भाई, we one ये रहा, तो ये आपका हो गया यू स्क्वायर बाई टू, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कटा, टू से ये टेन गया और ये आपका टेन आंसर आ गया। तो ये ऑप्शन दिए नहीं, अच्छा फिर ये वाला था इंटीजर टाइप था, तो यहाँ पे आपका टेन आ जाएगा बेटा, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये टेन आपका आंसर है। हाँ, बहुत आसान नहीं, लेकिन कोई ऐसी चीज नहीं लग रही थी कि आप सोच नहीं सकते, वही कॉन्सेप्ट है, conservation of linear momentum and conservation of kinetic energy. हाँ, एक चीज यहाँ पे दे दी कि भाई वो आधी एनर्जी हो गई, तो वो आपको we one निकालने में उसने आपकी हेल्प कर। चलिए एक और देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके, Block of masses M, 2M, 8M are arranged in a line on a frictionless floor. Another block of mass M moving with speed v along the same line collides with mass M in perfectly inelastic manner. Okay. इसका मतलब सब एक दूसरे के साथ स्टिक करते जा। All the subsequent collisions are also perfectly inelastic. सब के सब कोलिजन परफेक्टली इनइलास्टिक, यानी बाद में आपके पास ये तो बिफोर कोलिजन है, आफ्टर कोलिजन सारे कोलिजन जब हो गए तो आपके पास 8 4 12 और ये 16 एम बन गया। चेक करो जरा, एक ब्लॉक 16 एम बन गया जो लेट से किसी स्पीड v से मूव कर रहा है। ये समझ में आया बेटा? हाँ, बस इतना आसान होता है। तो हर एक की अलग-अलग निकालने की जरूरत नहीं है। आप लीनियर मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा पहले कोलिजन के बाद भी, दूसरे के बाद भी, तो पहले और आखिरी कोलिजन, मतलब कोलिजन से पहले और बिल्कुल सारे कोलिजन के बाद, यहां पर आपका लीनियर मोमेंटम था एमवी और यहां पर आपका हो गया सिक्स एम वी। ये कितनों को समझ में आ गया? तो भाई यहां पे बिल्कुल सही बात है, अगर आप कहें कि जो ये फाइनल वेलोसिटी भी थी ये आपकी आ गई v बाय सिक्सटीन, एक इक्वेशन तो हमारी ये बन चुकी है, इसकी यूज करेंगे अभी। अब पूछा क्या, पूछा क्या, loss is P percent of the original energy. अब यहां पे मैं बता दूं आपको, परसेंटेज पी जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा kinetic energy initial minus kinetic energy final, ये लॉस हुआ, divided by kinetic energy into hundred. ठीक है जी, ओके। अब यहां पर वैल्यू पुट कर दो यार। तो पहले काइनेटिक एनर्जी थी half M V square, U square जो भी लिखो, वी लिखा है, V square minus half sixteen M V by sixteen whole square divided by half M V square into hundred. ठीक है जी, बस इसे सॉल्व कर लीजिए। तो ये देखिए half M V square, half M V square यहाँ पे वन आ जाएगा और ये हाफ एम वी स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका कितना बन रहा है बेटा, वन माइनस, अच्छा ये सिक्सटीन है तो सिक्सटीन से ये वन बाय सिक्सटीन आ जाएगा इंटू हंड्रेड। क्या कुछ ऐसा आ रहा है? फिफ्टीन हंड्रेड बाय सिक्सटीन, तो ये आपका सिक्सटीन नाइन वन फोर्टी फोर, हम्म, तो six, sixty, ninety four percent या नाइन्टी थ्री पॉइंट समथिंग, तो कोई है ऐसा ऑप्शन? हाँ जी, 94 दिया हुआ, राउंड कर दिया इन्होंने, तो 94 वाला जो आंसर है यही आपका आंसर होगा। आपका आंसर आ गया डी। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जो परफेक्टली इनलास्टिक क्वेश्चंस होते हैं वो ज्यादा आसान होते हैं, ठीक है जी, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, a body A of mass m is equal to 0.1 kg has an initial velocity 3 I cap meter per second. Okay, fine. It collides elastically with another body of the same mass which has initial velocity 5 j cap meter per second. Okay ji. After collision, A moves with velocity this. The energy of B after collision is written as x by 10 joule. Okay, x की वैल्यू आपको बतानी है। अच्छा जी, एक बार फिर से देखें, कोलिजन कैसा दिया हुआ है? इलास्टिकली। यार एनर्जी बतानी है ना, काइनेटिक एनर्जी, तो इसको हम सीधे सीधे नहीं कर सकते क्या? अगर हम इसको लिख दें kinetic energy initial is equal to kinetic energy final, अगर जरूरत पड़ेगी तो फिर लीनियर मोमेंटम वाला भी कर लेंगे। मुझे तो लग रहा है ये ऐसे ही हो जाना चाहिए। एक बार चेक कर लेते हैं। Half M one U one square plus half M two U two square is equal to half M one V one square plus kinetic energy of B, ऐसे लिख दूं, है ना। चलो तो अब जरा देखें, हाफ एम वन कितना दिया है 0.1, और इसकी जो स्पीड है वो 3 है, इंटू नाइन प्लस हाफ दूसरा पार्टिकल जो सेम मास है यानी 0.1 है, into initial velocity 5 J cap है, जे कैप से फर्क नहीं पड़ेगा, ये 25 आ जाएगा बेटा, ठीक है। That is equal to half M one आपका 0.1 दिया हुआ है, वी वन ये रही आपकी वी वन, तो ये आपकी आ गई बेटा। इसकी स्पीड अगर आप देखेंगे तो ये four root two metre per second आ गई है ना, वेक्टर में है under root four square plus four square, तो इसको स्क्वायर करेंगे तो ये आपकी आ जाएगी सिक्सटीन इंटू टू, ठीक। कुछ चेक कर लीजिए आप अपने हिसाब से लिखिए। और ये मेरा आ गया काइनेटिक एनर्जी ऑफ बी। अगर मैं इसको सॉल्व कर लूं तो एक लाइन में मेरा आंसर आ जाएगा। चलिए देखें, 25 और 9 34, ये मेरा आ गया 1.7। अच्छा 0.1 तो कैंसिल ही कर लेते हैं यार, तो 17 लिख दे रहा हूं सीधे इसको। चलो यहाँ पे 17 लिख दिया मैंने, चेक कर लो एक बार 17 आ रहा है नहीं आ रहा है।
भाई 25 और 9 34 और 34 को 2 से डिवाइड कर दिया और ये मेरा 2 से 2 कट गया, यहाँ पे मेरा 16 plus kinetic energy of B, तो kinetic energy of B is equal to 1 आ गया क्या? तो 1 जूल आ गया है जी। चेक करो, चेक करो। तो बेटा अब आप देखेंगे एक ये पॉइंट वन वाला कैंसिलेशन जो हमने किया था उसके लिए मैंने ये थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो ये आपका आ जाएगा K B is equal K B by zero point one is equal to one joule. तो K E B is equal to zero point one joule ये आना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो 0.1 आपका कितना दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है एक्स बाय टेन, और यहाँ से आपके एक्स की वैल्यू आ गई 1। ये 1 आंसर होना चाहिए बेटा। हाँ, वो मैंने क्या किया था ना, पॉइंट वन को मैं कैंसिल कर गया था, तीन ही थे यहाँ पे भी, यहाँ तो था ही नहीं ना, तो यहाँ पे इस वे में लिख लीजिए इसको, हाँ, या फिर मल्टीप्लाई करके बाद में सॉल्व कर लीजिए, तो कैलकुलेशन का पार्ट है, but x is equal to 1 आ रहा है मेरे अकॉर्डिंग, आप अपना एंड पे चेक कर लीजिए। Next question, a block of mass 1.9 kg is at rest at the edge of a table of height 1 meter. अच्छा जी, तो ये हमारे पास एक टेबल दी हुई है और इसमें हमारे पास यहाँ पर एक ब्लॉक दिया हुआ बेटा। इस ब्लॉक का मास है 1.9 केजी और ये रेस्ट पे है। वेरी गुड। अब इन्होंने कहा ये हाइट भी दी हुई है 1 मीटर। चलिए बढ़िया बात है, कुछ प्रोजेक्टाइल सा लग रहा है ये आगे। हाँ, a bullet of mass 0.1 kg collides with the block and stick to it. Okay, एक बुलेट है इस तरह से, ये आपकी 0.1 केजी है। हाँ, और आप देखेंगे वो जिस तरह के क्वेश्चन मैं आपको कराता था ना, मिलके 2 केजी हो जाते थे, बिल्कुल बिल्कुल उसी तरह का है। और इसकी स्पीड भी आपको दी हुई है 20 मीटर पर सेकेंड। तो ऑब्वियसली ये बिफोर कोलिजन बन गया। आफ्टर कोलिजन ये यहाँ से किसी स्पीड v से निकलेगा, 2 केजी का ब्लॉक बन गया होगा। ठीक है, पूछा क्या है? If the velocity of the bullet is 20 meter per second in the horizontal direction just before the combined system strike the floor, its kinetic energy. अच्छा, ये यहाँ से यहाँ कहीं जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर इसकी काइनेटिक एनर्जी पूछी है। तो दो मेथड आपके पास हो सकते हैं बेटा। एक तो सिंपल सा, आपको यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी पता है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है ना, ये वी हम निकाल लेंगे और इसको हम ले लेते हैं रेफरेंस पॉइंट। यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो मान लेते हैं और अगर ये मेरी हाइट एच है तो यहाँ पर मैं पोटेंशियल एनर्जी लिख दे रहा हूँ एम जी एच और कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी निकाल लगा लेंगे तो kinetic energy at bottom is equal to half M V square plus M G H, ये मेरा आंसर होना चाहिए, ठीक है। हाँ, अभी मैंने वैल्यूज नहीं डाली है बट एक मेथड ही है। एक मेथड क्या है कि आपको यहाँ वी एक्स पता है, आप वी वाई निकालिए, फिर आप half M V X square plus V Y square कर दीजिए, दोनों से आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल सीधा सीधा है कि आपने पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी टॉप पे निकाली और बॉटम पे आपको पता है कि वो पूरी की पूरी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई हो। तो यहाँ पे देखें जरा, सबसे पहले हमें निकालना है v, और ये v हमारा आएगा 0.1 इंटू ट्वेंटी, लीनियर मोमेंटम कंजर्व करा रहा हूँ। ये बुलेट का लीनियर मोमेंटम था, ये ब्लॉक का रेस्ट पे था, और बाद में हमारे पास हो गया टू इंटू वी, ठीक है, ओके। तो v कितना आ गया बेटा, v यहां से आ गया वन मीटर पर सेकेंड। चेक करो जरा, v मेरा आ रहा है वन मीटर पर सेकेंड। तो अगर मैं कहूं कि काइनेटिक एनर्जी एट टॉप, ये आपका हो जाएगा half into two into one square, यानी कि वन जूल। और जब मैं बात करूं पोटेंशियल एनर्जी तो वो मेरा हो जाएगा एम, एम है टू इंटू जी, जी की वैल्यू क्या दी हुई है, टेन दी हुई है, ओके टेन, एच कितना दिया हुआ है, वन मीटर। तो ये मेरे पास आ गया twenty joule. Is it clear? और ये दोनों कंबाइन होके आपको दे देंगे twenty one joule. Is it clear? है कोई आंसर ऐसा? बिल्कुल है। ये ट्वेंटी वन जूल आपके पास आंसर रहा और यही आपका आंसर हो गया। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, a block of mass m is equal to 1 kg slides with velocity 6 meter per second on a frictionless horizontal surface and collides with uniform vertical rod and stick to it as shown. The rod is pivoted about O and swings as a result of the collision, making angle theta before momentarily coming to rest. Okay. The rod has m is equal to 2 kg and length is equal to 1 meter. The value of theta is approximately. Okay.
अब बेटा ये हमने लास्ट क्लास में आपसे बात कही थी कि जब भी हमारे पास ये फिक्स होगा, ठीक, तो इसको देखिए मैं दो पार्ट्स में करना चाहूँगा। एक तो मैं पहले आपसे कहूँगा कि भाई ये मेरे पास एक पार्टिकल था और ये मेरी रॉड थी और ये मेरी सिचुएशन थी बिफोर कोलिजन। आफ्टर कोलिजन, हाँ बिल्कुल इसी पोजीशन पे है, बट अब ये स्टिक कर गया है, ये एम है और ये कैपिटल एम दिया हुआ है और ये पॉइंट आपका फिक्स है, ठीक है जी। तो जब भी फिक्स पॉइंट था तो हमने क्या कंजर्व कराना था? हाँ जी, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम किस पॉइंट के अबाउट? अबाउट फिक्स्ड पॉइंट। ये रीजन भी बताया था इसका आपको, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि लेट से ये ओमेगा आ गया, ठीक। तो पहले हम इसकी ओमेगा निकाल लेते हैं। अब देखिए क्या आएगा। ये पॉइंट ओ के अबाउट अगर मैं लूँ तो angular momentum of O initial is equal to angular momentum of O final, ये कहानी हो जाएगी। ये मेरा आएगा बेटा एम वी इंटू एल। अगर ये लेंथ आपको एल दी गई है और ये इधर जा रहा है, ठीक है, तो एम वी एल। अच्छा डायरेक्शन क्या हो गई? Anti clockwise, very good. यहाँ पे देखिए ये मेरा हो जाएगा I rod plus I particle या ब्लॉक, जो भी आप कहना चाहें, आई ब्लॉक कह लेते हैं, चलिए, into omega. Is it clear? अब यहाँ पे अगर हम देखें तो रॉड के लिए, रॉड के लिए हो जाएगा M L square by three, क्योंकि एज के अबाउट है, चेक कर लो एक बार, प्लस ब्लॉक का हो जाएगा, ब्लॉक एक पार्टिकल की तरह होगा एम एल स्क्वायर। अच्छा ये एल कैपिटल या स्मॉल क्या दिया हुआ है? अच्छा उसकी वैल्यू दी हुई है बाद में, जो भी है ठीक है रख लेंगे। ओमेगा यहाँ पे मेरे पास आ गया एम वी एल, ठीक। अब वैल्यू डाल देते हैं भाई, तो हमारा ओमेगा निकल आएगा। एम कितना दिया हुआ है? Small M one K G, okay, one into speed दी है six into one is equal to capital M आपको दिया हुआ है two into one by three plus M आपको दिया हुआ है small M one into one, यहाँ पे आ गया ओमेगा। तो ये सॉल्व करें, ओमेगा जो है ये मेरा आ गया three two five, eighteen by five आ गया क्या? Eighteen by five radian per second, जरा चेक करिए। ओमेगा मुझे लग रहा है एटीन बाय फाइव दिख रहा है मुझे, जो मेरे सॉल्व होके आ रहा है।
हाँ, ये एक पार्ट हुआ बेटा। अभी हमने ओमेगा निकाली, अब कहानी अब शुरू होगी। उसने कहा है कि भाई आपके पास यहाँ पर ये एम था, ये कैपिटल एम था, जो भी दिया हुआ है, और फाइनली ये इस पोजीशन पे जाके रुक गया, ठीक है। तो अब आपको पता है कि इनिशियली आपके पास काइनेटिक एनर्जी थी और यहाँ पे आपके पास पोटेंशियल एनर्जी हो गई, ठीक है। अब काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालेंगे? यहाँ पे हम करेंगे half I about O into omega square. ये हमारी काइनेटिक एनर्जी थी। ओ के अबाउट रोटेट कर रहा है तो ओ के अबाउट हम काइनेटिक एनर्जी लेंगे। अब ये क्या आएगी? Half I rod plus I block omega square. ये मेरी काइनेटिक एनर्जी आ गई। जितनी भी काइनेटिक एनर्जी का लॉस होगा वो सब का सब चला जाएगा पोटेंशियल एनर्जी के गेन में। यही सारा खेल है बेटा। देखो ये इस तरह से जाएगा सर्कुलर motion, और एक यहाँ पर है मेरा कैपिटल एम, ये जाएगा ऐसे। प्लीज ध्यान रखना यूनिफॉर्म रॉड लिखा होगा कहीं ना कहीं, तो ये आपका एल बाई टू हो जाएगा। सपोज ये एंगल थीटा है, ठीक। तो अब अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो बेटा जो ये हाइट चढ़ेगा, एम जो चढ़ेगा वो कितना चढ़ेगा? L by two one minus cos theta. Is it clear? और स्मॉल एम की हाइट जो आएगी वो आएगी L one minus cos theta, small M वाला। ये फर्क है दोनों में। जितनी हाइट स्मॉल एम गया उतनी कैपिटल एम नहीं गया, क्योंकि वो सेंटर पे है और ये रॉड के एज पे है। तो पोटेंशियल एनर्जी का जो गेन आएगा वो कितना हो जाएगा? M G L one minus cos theta, एक तो ये, plus capital M G L by two one minus cos theta. Clear? और इन दोनों को आप इक्वेट कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अब जरा देखें, एम की वैल्यू दी हुई है वन, इस एम की दी हुई है टू, एल की वैल्यू दी हुई है वन, एल की वैल्यू दी हुई है वन। तो यहाँ से अगर आप देखें तो ये भी कैंसिल हो गया बेटा, तो ये आपका कितना आ गया? G two G one minus cos theta joule, that is equal to, हाँ जी, हाफ अब अगर मैं यहाँ पे देखूँ ना, आई ये रहा बेटा मेरे पास, आई ये रहा, तो आई मेरा था फाइव बाय थ्री, चेक कर लेना एक बार, five by three into omega square मेरा आया है eighteen into eighteen by five into five. मेरा तो कुछ इस तरह का आंसर आ रहा है। फाइव से फाइव कैंसिल, थ्री से ये गया सिक्स और ये गया थ्री, ठीक है। हाँ जी, चेक कीजिए, चेक कीजिए। हाफ आई ओमेगा स्क्वायर मैंने ये ले लिया है। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो one minus cos theta is equal to fifty four by two into ten into five ऐसा आ रहा है। तो ये मेरा आ गया fifty four by hundred and that is zero point five four. अच्छा, यहाँ से कॉस थीटा की वैल्यू मेरी आ गई जीरो पॉइंट फोर सिक्स। अरे बाप रे, ये तो बड़ा अजीब सा आ रहा है। चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं। ऑप्शन दिए हुए हैं forty nine, fifty five, sixty nine, sixty three. Okay okay भाई, ये फोर्टी नाइन और फिफ्टी फाइव तो हो नहीं सकते, क्यों? कॉस थीटा की वैल्यू पॉइंट फोर सिक्स है, यानी theta is greater than sixty degree. हाँ, और ये आंसर आपका है सिक्सटी थ्री डिग्री हो गया बेटा, सिक्सटी थ्री। अब आप लोग कई बार ये पूछ सकते हैं कि सर ये आपने कैसे पता लगाया है ना। देखिए देखिए बेटा, जीरो पॉइंट फाइव का डिफरेंस आता है थर्टी डिग्री पे। ऑल्दो ये लीनियर होता नहीं है, बट फिर भी क्योंकि स्लोप थोड़ा कम हो जाता है ना, हाँ, तो पॉइंट फाइव, ये समझ में आया नहीं आया? जीरो पॉइंट फाइव सिक्सटी डिग्री पे है और जीरो जो है आपका वो नाइन्टी डिग्री पे है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको लीनियर ले लीजिए, तो यहाँ से आप देखेंगे कि आपका एक डिग्री पे जीरो पॉइंट वन फाइव का इफेक्ट पड़ेगा, तो थ्री डिग्री पे जीरो पॉइंट फोर फाइव, और ये जीरो पॉइंट फोर फाइव है, zero point zero four five, zero point zero four five, समझ में आ रहा है? हाँ, ये आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट, ये जीरो यहाँ पे आएगा जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है। तो ये आपका आंसर सिक्सटी थ्री डिग्री के आसपास आएगा, सिक्सटी नाइन नहीं।
A particle of mass m is projected with speed u from the ground at an angle theta is equal to pi by 3 with respect to horizontal x-axis. When it has reached its maximum height, it collides completely inelastically with another particle of same mass and velocity ui cap. The horizontal distance covered by the combined mass before reaching the ground is okay. बढ़िया क्वेश्चन लग रहा है। प्रोजेक्टाइल और कोलिजन को मिलाया है और इस तरह के क्वेश्चन बहुत मिलते हैं बेटा। देखिए यहाँ पे क्या क्या था आपसे, you speed से इन्होंने थ्रो किया, एंगल आपको दिया हुआ है 60 डिग्री, और अगर ये कोलाइड नहीं करता तो ये सीधे इस तरह से जाता है, ठीक है। अब वो कहते हैं जब ये टॉप मोस्ट पॉइंट पे पहुँच गया तो आप मुझे बता सकते हैं यहाँ पे वेलोसिटी क्या हो गई, ये आपकी हो गई u cos 60 degree यानी u by two, ठीक, इसका मास था m, ओके। तो अब इसको मैं आगे दिखा रहा हूँ आपके पास, यहाँ पर एक मास आपका है m जो u by two से मूव कर रहा है, और इन्होंने कहा कि एक और पार्टिकल है सेम मास का और वो भी u speed से इधर जा रहा है। ये दोनों कोलाइड किए और इन्होंने बना दिया है टू एम, ये गिवन है। हाँ, ये खाली बेवकूफ बनाने के लिए था बेटा, इतनी सब कहानी जो थी ना वो सिर्फ ये फर्स्ट पार्टिकल की वेलोसिटी निकालने के लिए थी। हाँ, अब जरा आगे देखते हैं। तो यहाँ से आपको दिख रहा है कि m u by two plus m u is equal to two m v, ये आपकी वेलोसिटी v दी हुई है। ओके, चलिए, तो यहाँ से हम वेलोसिटी v निकाल सकते हैं बेटा। देखिए m तो कैंसिल हो जाएगा, ये आपकी कितनी आ गई, थ्री you by four आई क्या, velocity three u by four I. Check कर लीजिए अपने एंड पे एक बार, वेरी गुड। अब बेटा बहुत सिंपल सी कहानी हो गई है कि आपने इसको यहाँ से थ्रो किया है थ्री you by four से, ठीक, तो आपको बताना है ये वाली रेंज क्या है। लेट से इसे नीचे आने में टाइम लगा टी, तो आपकी जो रेंज आई वो हो गई three U T by four. तो बस आपको ये टाइम निकालना है। अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान रखें तो बेटा ये जो आपकी ऊपर वेलोसिटी जा रही थी ये थी u sine sixty degree, ठीक है, तो टाइम टू गो अप क्या हो जाएगा? यहाँ तक पहुँचने में ऊपर जाने का टाइम क्या हो जाएगा? You बाय जी होता था, तो इसको लिख दें u root three by two g. एक बार चेक कर लो। अब बेटा ये जिस हाइट पे गया वहीं से तो नीचे आ रहा है, इसको कोई एडिशनल वेलोसिटी किसी और डायरेक्शन में तो मिली नहीं, तो एच हाइट वापस आने में इसे इतना ही टाइम तो लगेगा। बस आप इसको यहाँ पे रख दीजिए तो रेंज आपकी आ जाएगी three u u root three by four into two g, ऐसे बन रहा है कुछ। और ये आ गया three root three u square by eight g. है कोई ऐसा आंसर? बिल्कुल यहाँ पे ये वाला आंसर दिख रहा था, three root three by eight u square by g. ठीक है, एक और क्वेश्चन देख रहे हैं बेटा। The bodies of the same mass are moving with the same speed but in different direction in a plane. Okay, they have a completely inelastic collision and move together. Thereafter with a final speed which is half of their initial speed. Okay, the angle between the initial velocity of the two bodies. Okay, तो भाई इन्होंने कहा आपकी ये कि भाई आपके पास एक मास है m, सपोज वो इस डायरेक्शन में कहीं जा रहा है विद स्पीड u, ठीक है। अच्छा, एक दूसरा मास है यहाँ कहीं पे, ये ऐसे जा रहा है और ये कोलाइड करेंगे यहाँ पे आके अलग-अलग डायरेक्शन में, ठीक है। हमें नहीं पता ये एंगल कितना है, तो हम क्या करते हैं, यही एंगल शायद निकालना है। हाँ, तो अब हम क्या करते हैं, इस एंगल को एज्यूम कर लेते हैं थीटा, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग चीज ये दी हुई है कि मास भी सेम दिया हुआ है और स्पीड भी सेम दी हुई है, बस डायरेक्शन का फर्क है। इसका मतलब फाइनली जो आपका कॉम्बिनेशन बनेगा इनका, ठीक है, हाँ जी, कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन का है, इसका मतलब ये टू एम मास बन जाएगा और ये आपका इन दोनों के एंगुलर बाइसेक्टर पे ही जा रहा होगा विथ सम स्पीड v। क्यों यार, देखो ना, ये वाला जो कंपोनेंट और ये वाला कंपोनेंट लीनियर मोमेंटम का एग्जैक्टली सेम होंगे बट इन अपोजिट डायरेक्शन, तो ये तो कैंसिल हो गए, ठीक है। तो अब अगर मैं एक्स एक्सिस पे लीनियर मोमेंटम कंजर्व करा दूँ, लीनियर मोमेंटम को मैं कंजर्व करा रहा हूँ, तो ये मेरा आ जाएगा बेटा M U sine theta by two. हाँ, ये मेरी एक्स एक्सिस मैंने मान ली, ठीक है, जिसमें फाइनल जिस, अ, डायरेक्शन में मूव कर रहा है उसको हमने एक्स एक्सिस अज्यूम कर लिया। तो M U sine theta by two, sorry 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 sorry, cos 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 cos, हाँ जी, ये M U cos theta by two multiplied by two is equal to two M V. क्या ये बन रही है इक्वेशन? एक बार खुद से इसको चेक कीजिए, ठीक। हाँ, और यहाँ पर इन्होंने एक चीज और दी है, हाफ ऑफ इनिशियल स्पीड, यानी v आपको दिया हुआ है u by two, तो इसको उठा के हम इस इक्वेशन पे रख देते हैं। तो यहाँ से बेटा ये टू और टू तो पहले ही कैंसिल हो गया था, m m भी कैंसिल हो गया, u cos theta by two is equal to u by two दिया हुआ है, और ये u से u कैंसिल हो गया, अरे ये तो कुछ आ गया, theta by two is equal to sixty degree आ गया जी। तो थीटा कितना हो गया 120 डिग्री, और यहाँ पे बस आपको 120 लिखना था, आपके 4 मार्क्स मिल जाते हैं आपको। A wheel is rotating freely with an angular speed omega on a shaft. The moment of inertia of the wheel is I and the moment of inertia of the shaft is negligible. Okay. Another wheel of moment of inertia 3I at rest is suddenly coupled to the same shaft. The resultant fractional loss in the kinetic energy of the system is okay. तो इसमें बेटा आपके पास एक ये डिस्क आपको दी गई है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। इसके बाद इन्होंने कहा भाई हमारे पास एक और डिस्क है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया थ्री आई है और ओमेगा जो है आपको जीरो दिया गया है, और धीरे से आपने इसको इसके ऊपर प्लेस कर दिया। तो फाइनली क्या हुआ, एक आपके पास ये और ये दोनों साथ-साथ घूमने लग गई, और लेट से आपने इसको कह दिया ये ओमेगा फाइनल। अगर आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखें तो कितना हो गया, आई प्लस थ्री आई, ठीक है। और हमने आपसे कहा था कि इस तरह की जितनी भी चीजें हैं उनमें कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम लगेगा, तो भाई सीधे सीधे क्या हो जाएगा, I omega plus zero is equal to four I omega final, और यहाँ से आपका ओमेगा फाइनल आपका आ गया ओमेगा बाय फोर।
लेकिन एंगुलर वेलोसिटी नहीं पूछी, उन्होंने कहा कि fractional loss in the kinetic energy. तो हमें काइनेटिक एनर्जी इनिशियल और काइनेटिक एनर्जी फाइनल निकालनी पड़ेगी। क्लियर? काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितनी हो जाएगी? बिल्कुल सही कहा आपने, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, एक ही डिस्क रोटेट कर रही थी, और बाद में बस यही ध्यान रखना, हाफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया फोर आई, मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया है फोर आई, और आपकी एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा बाय फोर, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल आपकी आ गई बेटा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर और ये वन बाय फोर, ठीक। और फ्रैक्शनल लॉस की अगर आप बात करें तो फ्रैक्शनल लॉस आपका हो जाएगा kinetic energy initial minus kinetic energy final divided by kinetic energy initial. बस वैल्यू पुट करनी है आपको, ये वैल्यू आप पुट करेंगे तो ये आपको मिलेगा half I omega square minus one by four half I omega square divided by half I omega square, और ये कैंसिल हो जाएगा आपका, वन यहाँ आया, ये कैंसिल हुआ, तो ये आपका थ्री बाय फोर ऑप्शन आ रहा है। कुछ है option three by four, zero, one by four, five, ये पहला ही ऑप्शन है बेटा, तो ये आपका आंसर रहा। ठीक है, तो एक और आसान सा क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन, देखिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। A circular disc of mass m radius r, okay, आपकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया ना देके m और r दे दिया है, is rotating about its axis with angular speed omega n, okay. If another stationary disc having radius r by 2 and same mass m is dropped coaxially on the rotating disc, gradually both discs attain angular velocity omega 2, okay. The energy lost in the process is percentage. बिल्कुल पहले वाले की तरह, चलिए देख लेते हैं, इसको भी देख लेते हैं। एक हमारे पास डिस्क है और एक डिस्क और है, फाइन। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आप देखें तो ये आपका हो जाएगा M R square by two. Clear है? सर्कुलर डिस्क है, मास एम रेडियस आर, इसका mass M radius R by two. हाँ, ये क्वेश्चन टेढ़ा बन जाता अगर मास नहीं दिया होता तो। मास एम दे दिया, बहुत आसान हो गया, आर स्क्वायर बाय एट हो जाएगा।
ठीक है, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गई यहाँ पे ओमेगा वन और ये था रेस्ट पे। ये बिफोर कोलिजन या बिफोर इवेंट वाली कंडीशन कह सकते हैं। और फाइनली ये दोनों डिस्क आपकी साथ-साथ घूमने लग गई ओमेगा टू से, और यहाँ पर आपके पास जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया वो आपका आ गया M R square by two plus M R square by eight. और एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व करा दीजिए बेटा, तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, M R square by two omega plus zero is equal to, अब मैंने लिखा नहीं जीरो, ठीक है, that is equal to M R square, इसको मैं फाइव बाई एट लिख दूं सीधे सीधे, हम्म, हाँ, four by eight, four plus one, five by eight आ जाएगा, five by eight M R square into omega final. Clear है? तो ये आपका एम आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, मेरे पास ओमेगा फाइनल आ गई फोर बाय फाइव ओमेगा। ठीक है, अब energy lost percentage P, that is kinetic energy initial minus kinetic energy final divided by kinetic energy initial into 100। ठीक है जी, तो रख देते हैं यहाँ पे कितना आ गया, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितनी होगी, half M R square by two omega square minus, okay यहाँ पे भी लिख देते हैं half M R square by two omega square, और ये आपकी हो जाएगी half five by eight M R square into omega कितनी आई थी बेटा, हाँ ये आपका हो गया sixteen by twenty five omega square. अब इसको सॉल्व करना है, हाफ कैंसिल कर दें, M R square omega square भी कैंसिल कर दें, और एक टू भी कैंसिल कर देते तो यहाँ पे फोर आ गया आपका। ठीक, चलिए जी जरा देखें कितना आ गया ये। अच्छा परसेंटेज दिया हुआ इंटू हंड्रेड भी है, ओके, तो ये मेरा आ गया वन माइनस, हाँ अच्छा फाइव से ये कैंसिल हो गया फाइव टाइम्स, और ये मेरा आ गया फोर, तो one minus four by five आ रहा है इंटू हंड्रेड, और ये आपका ट्वेंटी परसेंट आ गया। ठीक है, कहीं है ट्वेंटी परसेंट, अच्छा ये तो इंटीजर टाइप न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो यहाँ पर बेटा पी की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी, ये मेरा आंसर आ गया।
ठीक, हाँ, तो क्वेश्चंस बिल्कुल सिमिलर थे, वही स्टैंडर्ड जो क्वेश्चंस होते हैं वही थे, कोई बहुत ज्यादा ट्विस्टिंग नहीं थी इन क्वेश्चंस में। चलिए एक क्वेश्चन और है। Two uniform circular discs are rotating independently in the same direction around their common axis passing through their centers. The moment of inertia and angular velocity. Okay, ये गिवन है. सेकंड की भी दी हुई है. At some instant they get stuck together and start rotating as a single system about their common axis. ठीक है, the kinetic energy of the combined system is. ये तो कुछ ज्यादा आसान हो गया. ओके, तो अब सीधे सीधे मैं लिख रहा हूं I one omega one plus I two omega two is equal to I one plus I two omega final. बस इसमें ध्यान क्या देना है बेटा कि ये जो इन्होंने यहां लिखा हुआ है ना सेम डायरेक्शन, इसका मतलब यहां पर ये ऐड हो जाएगा। अगर ये अपोजिट डायरेक्शन कर देता तो आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ता, बस इतनी सी चीज ध्यान रखनी थी। तो ये 0.1 into ten plus 0.2 into 5, that is equal to I1 plus I2, that is 0.1 plus 0.2 into omega final. तो यहां से आपने ओमेगा फाइनल निकाल ली, ओमेगा फाइनल आपकी आ गई 1 और ये 1 हो गया 2, two by point three, twenty by three लिख दे रहा हूं मैं, सीधे सीधे लिख दे रहा हूं। ओमेगा फाइनल ट्वेंटी बाई थ्री मेरे हिसाब से आ रही है बेटा, ठीक है। लेकिन हमें ओमेगा फाइनल नहीं निकालनी, हमें kinetic energy of the system निकालनी है। तो काइनेटिक एनर्जी हमारी हो जाएगी हाफ आई फाइनल या आई कंबाइंड कह लीजिए ओमेगा फाइनल स्क्वायर, तो हाफ आई कंबाइंड आपका है 0.3 into 400 by three into three, ऐसे लिख लीजिए, ज्यादा अच्छा रहेगा। 2 से ये गया 200, ये पॉइंट थ्री से ये आया 10, ये गया, तो ये मेरा आ गया ट्वेंटी बाई थ्री जूल। हाँ जी, कोई है ऑप्शन? बिल्कुल पहला ही ऑप्शन दिख रहा है, तो ट्वेंटी बाई थ्री जूल इसका आंसर होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन, ये रॉड, फिक्स रॉड वाला है जिसपे एक पार्टिकल आके स्ट्राइक कर रहा है। Okay, a thin rod of mass 0.9 kg and length 1 meter is suspended at rest from one end so that it can freely oscillate in the vertical plane. A particle of move of mass होना चाहिए, a particle of mass 0.1 kg moving in a straight line with velocity 80 meter per second hits the rod at its bottommost point and stick to it. The angular speed of the rod immediately after the collision. यार ये तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया। हमने आपसे क्या कहा था, M V R is equal to I, अगर मैं इस पॉइंट को ओ कहूँ तो I rod about O plus I particle about O into omega. ये सीधा सीधा फार्मूला लगाना है, ठीक। तो यहाँ पे अगर आप देखें एम वी आर की जगह आप ले लेंगे लेंथ एल और वो आपको वन मीटर दी हुई है। चलिए अभी पहले एम वी एल लिख दे रहा हूं मैं। इसके बाद रॉड के लिए M L square by three, अच्छा रॉड का कैपिटल एम मान लेते हैं मास, पार्टिकल का स्मॉल एम है, ये पार्टिकल का हो जाएगा एम एल स्क्वायर और यहाँ पे ओमेगा। चेक कीजिए जरा, हाँ, अब वैल्यू डाल दें। एम दिया हुआ है आपको 0.1, वी दिया हुआ है 80, एल दिया हुआ है 1, that is equal to capital M दिया हुआ है 0.9, एल स्क्वायर है 1, 3 प्लस 0.1 इंटू 1 इंटू ओमेगा। ठीक है जी, बस आंसर आ गया। तो देख लीजिए कितना आया, 8 यहाँ पे आ रहा है, 3 से ये किया 0.3, 0.3, 0.1, 8 is equal to 0.4 omega, और यहाँ से आपका ओमेगा आ गया 80 by 4, that is 20 radian per second. तो आपका आंसर है यहाँ पे 20। ठीक है, तो एक और आसान सा क्वेश्चन देखिए, स्ट्रेट सारे क्वेश्चन अगर आप देखें 3 या 4 क्वेश्चन हम इस तरह के कर चुके हैं, सीधे सीधे इस फॉर्मूले पे बेस्ड। तो ये है JEE Mains. अगर आपको अब वहीं पे अगर आपका ये एडवांस होता ना तो टेस्टिंग हो जाती थोड़ी सी। यस, चलिए एक और देख लेते हैं। बट JEE Mains में अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो वो सीधे सीधे, बहुत ज्यादा ट्विस्टिंग नहीं होती। मैं ये नहीं कहूंगा कि ट्विस्टिंग मिलेंगे ऐसे क्वेश्चन आपको, लेकिन 25 में से 4-5 क्वेश्चन ही ऐसे होंगे जो ट्विस्टेड होंगे बहुत ज्यादा, वो भी शायद ही हों। अब देखिए एक क्वेश्चन आपको दिया गया है, consider a uniform rod of mass m is equal to 4m and length L pivoted about its centre. Okay, अभी तक एच पे किया था, अब सेंटर पे फिक्स कर दिया। ओके, ये सेंटर पे फिक्स कर दिया है।
A mass m moving with velocity v making an angle pi by 4 to the rod's long axis. अच्छा 40, देखिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा वैसे, बट हाँ आपका जो एंगल आपको दिया हुआ है वो ऐसे दिया हुआ है। ये आपका पार्टिकल है, मैं यहाँ पे बना दूं एक, ये मेरे पास पार्टिकल है m, और ये 45 दिया है इसलिए कुछ चिंता करने की जरूरत नहीं, दोनों एंगल 45 ही आएंगे, चाहे इसको ले लो चाहे उसको ले लो, ठीक है। तो ये 45 डिग्री दिया हुआ है और मास दिए हुए बेटा, ये 4m की रॉड है, ये आपकी लेंथ L है, ठीक है, ओके। तो अब आपको angular momentum about fix point, तो angular momentum C initial, C मतलब about C, that is equal to angular momentum about C final, ये आपका कॉन्सेप्ट बना। अब अगर आप इसे देखें तो ये पार्टिकल का है बेटा m, इसकी स्पीड दी हुई है, अच्छा v लिखा हुआ है, v लिखा हुआ है, ओके फाइन। तो m v यहां से परपेंडिकुलर अगर डिस्टेंस आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा L cos 45 डिग्री। आप साइन लेके कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे आंसर वही आना है, ठीक है, हाँ इस केस में। लेकिन अगर 60 या 30 डिग्री दिया था तो आपको एंगल प्रॉपर बनाना पड़ेगा, फिर वो साइन कॉस देखिएगा। बट यहाँ पे 45 दिया था तो फर्क नहीं पड़ा, कॉस लें चाहे साइन लें। तो M V L cos 45 degree that is equal to I rod about C plus I particle about C into omega, ठीक है, बिल्कुल इसे देख लेते हैं। M V L by root two that is equal to, हा हा हा, ये देखिए, ये देखिए अभी गड़बड़ हो जाती है, ये डिस्टेंस बेटा एल बाई टू है, तो ये M V L by two into one by root two होगा, ठीक है, ओके। अब अगर मैं इस रॉड की बात करूं तो ये सेंटर के अबाउट अगर आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा M L square by twelve plus particle का स्मॉल एम, डिस्टेंस है L by two whole square. एक बार ये ध्यान रखना बेटा, ये फंसाएगा यहाँ पे, हाँ इसमें थोड़ा सा ध्यान ये रखना था कि यहां से जो आपका ये वाला डिस्टेंस है ना, ये L by two cos forty five बनेगा, एल कॉस 45 नहीं।
चलिए अब M V L by two root two is equal to capital M कितना हो गया, four M L square by twelve, four M ही दिया हुआ ना, हाँ फोर एम दिया हुआ है, plus M L square by twelve into by four, four, four into omega. इसको आपको सॉल्व करना है। एम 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 कैंसिल हो गया, एल से ये कैंसिल हो गया, ओके। अब जरा देखें, ये आ गया आपका twelve by seven two root two, कुछ ऐसे, seven into two root two V by L, ये आ गया ओमेगा। अच्छा अभी तो ये कुछ कट जाएगा, टू से ये कैंसिल हुआ सिक्स, तो ये आपका आ गया बेटा थ्री, सेवन रूट टू भी दिख रहा है, नहीं, okay, three root two by seven V by L, ये हमारा आंसर आना चाहिए, three by seven root two V by L, कोई है? बी वाला आंसर है, बी वाला आंसर है, ये बन रहा है बेटा, एक बार चेक कर लीजिएगा। हाँ थोड़ा सा वो कैलकुलेशन है उस पर, बहुत हैवी नहीं है बट आपको एलसीएम वगैरह थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा, तो वो आप अपने हिसाब से कीजिए, एक बार चेक करके मुझे बता दीजिए आपका आंसर मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। और ये आज का last question, a particle of mass m is dropped from height h above the ground. At the same time, another particle of mass m is thrown vertically upward from the ground with a speed of under root 2 gh. Okay. If they collide head on completely inelastically, the time taken for the combined mass to reach the ground in units of under root h by g. Okay. तो जरा सी इसको समझने की कोशिश करें बेटा, एक हमारे पास यहाँ पार्टिकल, एक हमारे पास यहाँ पे पार्टिकल, मास m, मास m, यहाँ पे स्पीड जीरो है और इसकी जो स्पीड है वो under root two G H दी हुई है। ओके, अब क्या होगा कि ये नीचे आएगा, ये ऊपर जाएगा, किसी पोजीशन पर ये यहाँ कहीं पे कोलाइड करेंगे, ठीक है। ओके, अब जहाँ पर ये कोलाइड करेंगे, ये हाइट भी आपको दी हुई है एच, क्लियर है।
तो इसको मैं दो तरह से करना चाहूँगा। एक तो बड़ा सिंपल सा मेथड है बेटा। हाँ दूसरा मेथड आपको पता है कि आप ये H1 H2 निकालिए, यहाँ पे आप इसको मान लीजिए, इसको कैपिटल H या इसको H डैश इस तरह से कुछ मान लीजिए। आप इन हाइट को निकाल के इक्वेट कर सकते हैं, बट मैं जो करना चाहूँगा, मैं इसको टाइम निकालना चाहूँगा पहले। और आपको पता है ए रिलेटिव जो है वो जीरो है, एच रिलेटिव जो है वो एच है, एक के रिस्पेक्ट में बात कर लेंगे, और वी रिलेटिव जो है आपका वो under root two G H था, under root two G H, fine. तो टाइम जो आपका आ जाएगा वो H relative by V relative सीधा सीधा आपको मिल जाएगा, because your acceleration is zero, relative acceleration. तो यहाँ से अगर आप टाइम देखें तो टाइम कितना आ गया बेटा, H by under root two G H, या इसे आप लिख सकते हैं under root H by two G. ये मेरा टाइम हुआ जितने के बाद यहाँ पे ये कोलाइड करेगा, फाइन। हाँ, अब आप इस टाइम से हाइट वगैरह बहुत कुछ किया जा सकता है, वेलोसिटी निकाली जा सकती है। मैं क्या करना चाहता हूं, आपको एक बिल्कुल नया मेथड बता रहा हूं बेटा। देखिए क्या है कि अगर हम इस पूरे को एक सिस्टम एज्यूम कर लें, ठीक, तो इस सिस्टम का पी इनिशियल क्या है, m under root two G H plus zero, यही है पी इनिशियल, ठीक है। हाँ, आप चाहें तो इसको जे कैप भी कह सकते हैं। बहुत बढ़िया। अब मैं आपसे कह रहा हूँ इस पे ना इंपल्स कितना लगा। इंपल्स आपका होता है एफ टी या इंटीग्रेशन एफ डी टी कहेंगे आप। एफ कांस्टेंट है भाई, दोनों पे एफ, ये देखिए ना, इस पे एम जी लग रहा है, इस पे भी एम जी लग रहा है, और ये एम जी तो कांस्टेंट है। तो आप क्या कह सकते हैं, इसको आप कह सकते हैं टोटल नेट फोर्स जो लगा वो two M G into integration D T कह सकते हैं। ये आपका हो गया two M G into T, और टी आपने निकाल लिया, तो ये आपका आ गया टू एम जी, हाँ जी, टी कितना आया, under root H by two G. Clear है? हाँ, अब ये डायरेक्शन कौन सी है बेटा, ये है minus J cap, because force आपका डाउनवर्ड लग रहा था। क्लियर? तो ये आप देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज आ गई। ये आपका सॉल्व करने के बाद आ गया m under root two G H with a minus sign. तो आप मुझे बताएँगे पी फाइनल क्या हो गया?
जीरो, ठीक है, पी फाइनल आपका जीरो आ गया। इसका मतलब यहाँ पर जब ये कंबाइन किया और इसने टू एम मास बनाया तो इसकी वेलोसिटी यहाँ पर जीरो हो गई थी। इसका मतलब ये केवल इस हाइट से नीचे गिरा है ना, ये क्लियर है। अच्छा, अब ये हाइट आपको निकालनी है, एच हाइट से नीचे गिरा तो टाइम आपको पता है, टाइम आपका होता है under root two H by G. अगर मैं एच निकाल लूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा। अच्छा एक मिनट में पूछ देख लें पूछा क्या है, टाइम टेकन, टाइम ही पूछा है, टाइम ही पूछा है, ठीक है ना, ओके। तो टाइम कैसे निकाला जाए, ये देखिए H dash is equal to half g, वो वाला टी जो था ना हमने पहले निकाला था, ये वाला टी। अच्छा एक काम करते हैं, ये हमें फाइनली निकालना है, इसे मैं कैपिटल टी कह देता हूं, इसे हम कैपिटल टी कह देते हैं, ठीक है। हाँ, तो हाफ जी टी स्क्वायर हो जाएगा। यहां से अगर मैं एच डैश देखूं तो ये मेरा आ गया half into g into time मेरा आया था एच बाय टू जी, तो बेटा ये मेरी हाइट आ गई एच बाय फोर। ऊपर वाला पार्टिकल जो है वो इतने टाइम में एच बाय फोर गिरेगा। Is it clear? तो ये मेरी एच कितनी हो जाएगी, three H by four, fine. ये मेरी एच हो गई थ्री एच बाय फोर, और बस इसको मैं यहां रख दूंगा under root two three H by four g, और ये मेरा आंसर आ गया, टू से ये कट गया, ये आ गया root three by two under root H by G. देखें जरा ऑप्शन हमारे कैसे दिए हुए हैं, कोई दिया है? ये रहा डी वाला जो ऑप्शन है रूट थ्री बाय टू, ये मेरा आंसर आ गया। चेक कर लीजिए एक बार। हाँ बिल्कुल, आप वेलोसिटी से भी इसको कर सकते थे, आप वेलोसिटी निकालिए, हाइट निकालिए, उससे भी कर सकते थे, बट यहाँ पर ये अगर आपने इंपल्स वाला कॉन्सेप्ट लगाया तो आपका टाइम काफी बच जाता है, ठीक है। चलिए फिर आज के लिए इतना, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।